हलो पिंकी, जहिन, मेरा नाम कैप्टन विश्वास राय है, मैं एंपी गवर्मेंट में पाइलिट हूँ और अभी वर्तमान में हम लोग गवर्मेंट के इस कोरोना की जो इत्रीकिस प्रॉब्लम है हम लोग कोरोना वाइरस के सैंपल्स को लेके भॉपाल से अलग-अलग शेहरों में जा रहे हैं इंदौर से दिली, भॉपाल से दिली, भॉपाल से पॉणिचेरी और इस कार को करने के पहले हमको पी-पी किट्स रगरा पहननी होती हैं जैसे ही यह प्रोग्राम मिलता है तो हम लोगों को इमीचेटली दिया जाता है और हम लोग फ्लाइट करने के पहले हम लोग सैनिटाइज होते हैं पीपी किट पहना होती है और जब फ्राइट कंप्लीट हो जाती है उसके बाद में हम लोग को दुबारा से सेनेटाइज किया जाता है यह कार एक बहुत ही डिफरेंट और बहुत ही चेलिंजिंग है इसके पहले हम लोगों ने इस प्रकार का कोई भी कार नहीं किया यह जो का है इसमें हमको सभी प्रकार का सभी लोगों का सायोग मिल रहा है पूरे हमारे कंट्री के लोगों से रिक्वेस्ट है कि वो लोग जैसे कि हमारे कंट्री के हमारे प्रधान मंत्री मोदी जी भी सभी लोगों को रिक्वेस्ट कर रहे है कि शोसल डिस्टैंसिंग बना के रख उनके भी काफी efforts हैं, तो उनके भी इतने जो प्रयास कर रहे हैं, उसके लिए हम सभी लोगों को सही होग करना चाहिए, ये सारे जो भी हम लोग को program मिलते हैं, जैसे ही government level से ये program हमारे Secretary Director Sir को मिलता है, वो immediately हम लोगों को बताते हैं, और हम लोग इस कार को करने के लिए अपने माता-पिता, वाइफ, बच्चे, इन सब लोगों से दूर रह रह रहा हूँ, बाजू में ही मेरे ब्रदर Captain Adarsh Ray, जो कि helicopter pilot है, उनका जो बंगला है, मैं अकिला उसमें रहता हूँ, और 12 तारिक से मैं अपने आपको जब से मैंने हम लोगों का samples को shifting का work शुरू हुआ है, उस work ये टाइम से ही मैंने अपने आपको करोटाइन किया हुआ है, केवल अपनी duties, flights के लिए जाता हूँ, उसके बाद आने के बाद लोगों से नहीं मिलता हूँ, और अपनी family से भी दूर रहता हूँ, हलकि family से दूर रहना थोड़ा सा challenging है, बट ultimately ये एक देश की सेवा का कार है चुकी मैं